वेलकम टू जेटक 786 गाइस आगर आप देख रहें तो आपके लिए वन आउप थी पैस ब्रांड बताऊंगा जो आपको होग में वन आप थी पैस रहेंगी और इंडियस नंबर वन रहेंगी और आपकी बिल्ट-इन कॉलर्टी आपको स्टॉंग रहेंगी और आपको सर्व इंट्रिद्यूसिंग इलीका फिलेक्सी डीएसेफ हॉब यह आपको 90 संटीमेंटर का हॉब रहाएगा यह आपको ट्विन वन भी कर ले सकते हैं गर्नेट के अंदर भी फिक्स कर ले सकते हैं टेगो टॉप भी बना ले सकते हैं इसमें आपको त्री वेरेंट मिल जाएंगे इसमें आपको 60 cm मिल जाएगा इसमें आपको 70 cm मिल जाएगा इसमें आपको 90 cm मिल जाएगा आपका जिएवीह रहेंगे इसमें धंथायाइट में नहीं-पनिक्री प्रतियाल नहींया मैं आपको इसका एनवरी पार्ट एक्सक्ड रहु है तो आल य Kissadilut एसमे आपको पीमिंटारिक नॉब हो दिख को दो कि समय और इसमें निद्वनिय चाहिए नियक्क रिंगे तर्टे का फ़ुली ब्लाक कि लास आगा आपकञे अच्अले सब्सक्द शूरेगां देंगा आपको हीट सपोटर के साथ इसको हीट होने कभी बने दींगा अप हो किता भी इस्तेमाल कर लीजयıs कभी भी आपका नॉब जो है इतिक ने होगा आप इसको आराम से अव्परेट कर ले सकते और इसका लाइफ आपको लॉंग लास्टिंग रहेगा इसमें आपको 4 बंद रहेंगे आपको 4 किलोट के 2 बंद रहेगे और 1.7 किलोट के 2 बंद रहेंगे यह जो है कि आपको 15 स्टम में काफी हैवी कास्ट आरेंड है आपकिता भी डी ते यह एजी केपेबल रहेगा इसमें आपको फुल बराज बननर है इसमें आपको हाई FNC और फ्लेम आएंगी आप जो भी कुकिंग कर रहे हैं पास कुकिंग होगा और आप इसको easy clean भी कर ले सकते easy remove हो जाएगा और easy आप clean कर ले सकते इसमें एक unique technology है इसमें आपको spill safe बंडर क्याप रहेगा इदर आई लए यह आपको इस्पिल सेफ रहेगा जैसा आप कुकिंग कर रहे हैं आपके बंडर के उपड़ तो इस्पिलर हो कि अगर अंदर कुछ गिर गया तो ब्लॉक जैसे आपको कुछ भी नहीं होंगे आपका आटो इंशन भी सेफ रहेगा और आपको ग्यास उटेंसस भी सेफ रहेगा तो यह आपको बनाव दा बेस्ट फीचर है हॉप के अंदर हॉप लेना कोई बड़ी बात नहीं है बट हॉप को मेंटेन करना और उसको आपरेट करना वह इंपॉर्टेंट है तो यह हॉप में आपको सर्वीस रिक्वार्टमेंट नहीं रहेगा आप कितना भी ज्यादा कुकिंग कर लिजिए अगर कुछ भी इस्पिलट होके अंदर गिर गया तो ब्लॉकेजस कुछ भी नहीं रहेगे आप उसको इजी क्लीन कर ले सकते और आप इजी मेंटेन कर ले सकते आप अराम से 10 और 15 चार्श इसको अराम से इस्त तरफ रख देना है खाली यह लग गया मैंने इजी से लगा दिया है और यह आपका पैंसर टी स्टम दुबारा इस पर लगा दीजिए इसमें आपको इंड्विल्ट आटो इग्निशन आएगा आटो इग्निशन आपको यहां पर रहेगा आप जस्को प्रेस करना है यहां पर स्पार्ट पास होगा स्पार्ट से आपको फ्लेम आ जाएगा तो आप इसको अंटी क्लॉक वोईस यहां से खाना है आपको लो मीडियम हाई स्पीट कर ले सकते यह आपको आटो इगनेशन आपको बैटरी से ओप्रेट होगा एबरी त्री टू फोर मांस आपको बैटर और इसके जो आपको इलिका की सर्विस रहेंगे आपको मुनापती बैस सर्विस रहेंगे आपको कुछ भी डॉर्ड है तो मुझे कमेंट करेंगे I am happy to assess you